हाय एवरीवन, सो मैं हूँ Bhawna Bathla from the wheel of fortune 369 से आप सभी के tarot कार्ड रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं आज देर रात आपके पर्सन किस एनर्जी में है, क्या कुछ सोच रहे हैं आपको लेकर, ठीक है। तो ये आज हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप चाहते हैं ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊँ तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करना है। ये एक जनरल टाइमलेस कलेक्टिव रीडिंग है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन और सेपरेशन मोड के लिए है, ठीक है। जब मैं कार्ड्स को शफल करूं तो अपने पर्सन के बारे में सोचते रहें ताकि आपके साथ ये रीडिंग बहुत अच्छे लेवल से रेजोनेट कर सके। चलिए देखते हैं आपके पर्सन जिन्होंने आपको नो कॉन्टैक्ट सेपरेशन दिया है उनके लेट नाइट क्या थॉट्स हैं। Please divine universe angel spirit guides बताएं मेरे व्यूअर्स को कि उनके पर्सन के, जिस पर्सन ने उनको नो कॉन्टैक्ट सेपरेशन दिया है, उनके लेट नाइट थॉट्स क्या हैं। पेज ऑफ कप सबसे पहले उठकर आया। चलो जस्टिस की energy, okay, energy of sun, seven of wands, eight of cups, six of pentacles, eight of wands, यहाँ पर है पेज ऑफ स्वॉर्ड और एट द बॉटम में देख लेते हैं सो क्वीन ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी। तो यहाँ पर जो मुझे दिख रहा है ना लेट नाइट थॉट्स आपके पर्सन के, ठीक है। तो आज देर रात आपके पर्सन, जिस पर्सन ने आपको ये नो कॉन्टैक्ट सेपरेशन दिया है, वो बहुत ज़्यादा ऐसा, ऐसी एनर्जी में दिख रहे हैं, एकदम गिल्ट वाली, होता है ना गिल्ट वाली, सेपरेशन वाली एनर्जी, ठीक है, जहाँ पर ना वो अपने गिल्ट को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अपने गिल्ट को छुपाने के लिए वो क्या कर रहे हैं ना, अपने ही सोच में बहुत ज़्यादा वियर्ड हो रहे हैं। मैं आपको समझाती हूँ कैसे। एक पर्सन होता है ना, जैसे वो अपनी गिल्ट की एनर्जी को छुपाने के लिए क्या करता है, सामने वाले पे ब्लेम लगाता है, है ना। अगर कुछ गलती करी है तो एक पर्सन होता है जो सामने वाले पे ब्लेम लगाता है, अपनी एनर्जी, अपनी गिल्ट की एनर्जी को, अपनी वो होता है ना झेप को छुपाने के लिए, वो वाली एनर्जी आपके पर्सन की आज देर रात दिख रही है। आपके पर्सन इस तरीके की एनर्जी में है जहां पर उन्हें ये चीज़ बहुत ही अच्छे से मालूम है कि उन्होंने आपके साथ गलत करा है, उन्होंने आपको छोड़कर थर्ड पार्टी की तरफ गए, वो आपको छोड़कर बहुत आ, मतलब एकदम आपको कितना इंसल्ट करी उन्होंने, ना ही उन्होंने आपको किसी तरीके का कमिटमेंट दिया, जबकि आपका रिलेशन काफ़ी लॉन्ग टर्म दिख रहा है, कोई शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप नहीं है। आपकी तरफ से कितना टाइम इन्वेस्ट हुआ है इस रिलेशनशिप में, आपके पर्सन की तरफ से कितना टाइम इन्वेस्ट हुआ है। और जब बात आई कमिटमेंट की, ठीक है, तो आपके पर्सन आपको छोड़कर थर्ड पार्टी की तरफ चल गए, तब आपके पर्सन आपको छोड़कर चले गए, है ना, और ऐसे मोड़ पर चले गए जहां उन्होंने आपके, आपको कहीं ना कहीं छोड़ना नहीं चाहिए था। मे बी मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे आपके फैमिली बहुत ज़्यादा इस चीज़ के पीछे पड़ी हुई थी, जो एक एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है, the intuition which I am getting specifically, मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे आपकी फैमिली ना चाह रही थी कि आप शादी करो, आप मैरिज करो, ठीक है, और आप चाह रहे थे आप इसी पर्सन से शादी करो, इसी से मैरिज करो, है ना। और इस चक्कर में ना ही आपने अपनी फैमिली की सुनी, ना ही आपने उस पर्सन से शादी करी, ठीक है। और अब कहीं ना कहीं आपके रिश्ते भी आने बंद हो गए, है ना, आपके लिए जो रिश्ते आ रहे थे वो भी मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे आने बंद हो गए आपके लिए, ठीक है। और ये पर्सन भी आपको छोड़कर चला गया। एक ऐसी सिचुएशन मुझे यहाँ पर स्पेसिफिकली नजर आ रही है, ठीक है, जहां पर आपने मतलब कुछ भी ऐसा रीजन हो सकता है जहां पर आपने अपनी फैमिली को भी इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी जितनी आपने इस पर्सन की बातों को दी। आप इस पर्सन पे ना बहुत ज़्यादा भरोसा करके बैठे हुए थे, बहुत ज़्यादा भरोसा, और उस भरोसे का नतीजा क्या निकला? उल्टी सीधी बातें जो उन्होंने आपसे करी, एक इंसल्ट जो उन्होंने आपसे करी। और अभी भी जो आपके पर्सन की एनर्जी मुझे दिख रही है ना, वो स्पेसिफिकली ऐसी है कि अपनी इस गिल्ट की एनर्जी को छुपाने के लिए कि उन्होंने आपको धोखा दिया, उन्होंने आपको ऐसे मोड़ पर आके छोड़ा, इन चीज़ों को छुपाने के लिए नहीं, अपनी सोच में ऐसे हैं कि यार उन्होंने आपको, मतलब उनकी ऐसी सोच है, ठीक है, उनकी ऐसी सोच है कि उन्होंने कुछ गलत करा ही नहीं, वो तो अपनी स्टैंड ले रहे थे आपके इंसल्ट करके। यस, वो हर बात पे आपके पर्सन आपको अपोज कर रहे थे, हर बात पे आपकी अपोजिट बोलते थे, ठीक है, आपको डोमिनेटिंग एनर्जीज में कहीं ना कहीं रखा हुआ था, आपके लिए पॉजेसिव भी होते थे, उनके चक्कर में आपने और लड़कों से बात करना या और लड़कियों से बात करना बंद कर दिया था, आपने कोई आपका बेस्ट फ्रेंड भी अब नहीं रहा था, ऐसी एनर्जी में आप पहुंच चुके थे। और इतना कुछ होने के बाद अब आपके पर्सन ना ऐसी एनर्जी में है जो ये सोच रहे हैं कि यार उन्होंने तो कुछ गलत करा ही नहीं। यस, उनको ऐसा लग रहा है यार उन्होंने तो कुछ गलत करा ही नहीं, ठीक है, आप ही ऐसे थे, आप ही की गलती थी, आप, आप ही ने उन्हें नो कॉन्टैक्ट जैसे दिया है। यस, मुझे ऐसी एनर्जी दिख रही है, वो ये सोच रहे हैं जैसे आपने उन्हें नो कॉन्टैक्ट दिया है और वो उस नो कॉन्टैक्ट से परेशान है। उन्हें ऐसा लग रहा है जैसे उन्होंने ना आपको छोड़ दिया।
नहीं सॉरी, आपने उन्हें छोड़ दिया, ठीक है ना। उनकी ऐसी एनर्जी है जिससे आपने उन्हें छोड़ दिया। उन्हें ऐसा लग रहा है यार अगर उसने मुझसे बात करनी थी तो मे तो मेरी तरफ आ भी तो सकती थी, या मेरी तरफ आ भी तो सकते थे, मुझसे बात भी तो कर सकते थे, मुझे कॉल करती, मैसेज करती, मुझे मना लेती, एक सॉरी ही तो बोलना था उसने, और उसने वो सॉरी तक नहीं बोला, है ना। तो उनको ऐसा लग रहा है जैसे चीजें उनके साथ अनफेयर हुई हैं इस रिलेशनशिप में, और अपनी जेब को छुपाने के लिए अपने ही थॉट्स को ऐसा कर रहे हैं नेगेटिव, ठीक है, अपने ही थॉट्स को। तो ये कहीं ना कहीं आपके पर्सन की दिख रही है। उनको ऐसा लग रहा है जैसे उन्होंने तो इस रिलेशनशिप में बहुत एफर्ट डाले, लेकिन आपकी तरफ से कोई भी एफर्ट नहीं दिखा उन्हें, ठीक है। ये एनर्जी आपके पर्सन की है। उनको ऐसा लग रहा है जैसे उन्होंने इतना टाइम, इतना एफर्ट्स डाले और आपने उन्हें कॉल तक, मैसेज तक नहीं करा, कोई एफर्ट नहीं, कोई सपोर्ट नहीं करा। सेकेंडली मुझे ये भी दिख रहा है बहुत ज़्यादा डोमिनेंस की एनर्जी आपके पर्सन के अंदर है, बहुत ज़्यादा। इट वॉज लाइक वो ना आप, उन्होंने ना मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे कुछ सोचा था कि यार मैं इससे ना, जैसे आ, मैं इससे ना आ, कुछ बोलता हूँ, कुछ कुछ चाह रहा हूँ, वो आपसे कुछ चाह रहे थे एक्चुअली, ठीक है। यहाँ पर भी आप देखो ना तो उनकी ख्वाहिशें बहुत सारी हैं यहाँ पर आपको लेकर, ठीक है। और वो ना कुछ चाह रहे थे कि आप ऐसा करो, और आपने वो चीज़ करने से जैसे मना कर दी, और उस चीज़ ने उनके ईगो को हर्ट करा, उस चीज़ ने उनको और गुस्सा दिलाया, और उन्होंने वो एक कारण बना लिया उस नो कॉन्टैक्ट का, ठीक है। ऐसी एनर्जी में आपके पर्सन थे। बाकी यहाँ पर अगर मैं देखूं तो उसके बाद जब से उन्होंने आपको नो कॉन्टैक्ट दिया है ना, जब से उन्होंने आपको नो कॉन्टैक्ट दिया है, उनको ऐसा लग रहा है यार मुझसे ना बहुत बड़ी गलती हो गई। जो उन्होंने उन वो ना ये सोच रहे थे कि जब वो आपको ये नो कॉन्टैक्ट देंगे, जब वो आपसे बात करना बंद करेंगे, तो शायद आप उनकी बात मान जाओगे, शायद आप वो काम कर लोगे जो वो चाह रहे हैं, ठीक है। ये एक एनर्जी भी दिख रही है मुझे, शायद आप वो काम कर लोगे जो वो चाह रहे हैं, लेकिन आपने वो नहीं करा क्योंकि आपके लिए आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट, आपके लिए आपकी जो बाउंड्रीज हैं, ठीक है, आपकी जो लिमिट्स है, आप नहीं चाहते थे कि वो कोई भी क्रॉस करे, कोई भी, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं आपकी और आपके पर्सन की एनर्जी दिख रही है। और आज देर रात भी आपके पर्सन ना एक ख्यालों में, सोच में डूबे हुए हैं कि यार एकदम से जो मैं चाह रहा था उससे अपोजिट चीजें कैसे चली गई। देखो तूफान कैसे चल रहा है उनके दिल में, ये पीछे you can see the confusions, wind कैसे चल रही है, तूफान, ये तूफान का संकेत, संकेत है उस तूफान का जो उनके दिल में चल रहा है इस वक्त, इस आज देर रात।
ठीक है, और वो उन्हें ना इस मतलब ये तूफान ऐसा है कि सिर्फ एक ख्याल उनके दिमाग में नहीं है, कई तरह के ख्याल हैं उनके दिमाग में, कई तरीकों के ख्याल। जैसे आपको उन्होंने छोड़कर गलत करा, सही करा, उन्हें आपको अपनी ज़िंदगी में वापस लेकर आना चाहिए, नहीं लेकर आना चाहिए, स्टेबल रिलेशनशिप वो आपके साथ चाहते हैं, नहीं चाहते हैं, ठीक है, उन्हें अब आपको सॉरी बोलना चाहिए या नहीं, उससे उनकी ईगो तो हर्ट नहीं होगी। मतलब बहुत तरीके की बातें उनके दिलो दिमाग में ना आज देर रात चलती हुई सी दिख रही हैं, बहुत कंफ्यूज्ड हैं। ठीक है, अगर आप इस पर्सन को देखो ना, एकदम अपने ख्यालों से ही हिलता हुआ सा दिख रहा, ये तूफान ने जैसे इसे हिला डाला है, है ना, वो वाली एनर्जी आपके पर्सन की है कि जो तूफान उनके दिल में चल रहा है ना, इस तूफान, ये तूफान उनको ना हिला रहा है अंदर से, उनको मजबूर कर रहा है ये तूफान कि वो आपसे आकर बात करें। ये मजबूर कर रहा है ये तूफान कि अब यार बहुत हो गया, अब उन्हें आपको सॉरी बोलना चाहिए। ये तूफान ही उन्हें मजबूर कर रहा है। ऐसी एनर्जी में आपके पर्सन आज देर रात मुझे दिख रहे हैं। चलो देखते हैं कि आपके पर्सन अगर आपको आज देर रात कुछ कहना चाहें तो वो क्या कहेंगे आपको, क्या थॉट्स चल रहे हैं उनके दिमाग में। You stare at me like I am the best looking person in the world. उनको ये चीज़ मिस कर रहे हैं वो कि तुम मेरी तरफ ऐसे देखते हो जैसे मैं ही सबसे हैंडसम हूँ या सबसे ब्यूटीफुल हूँ। और वो आपकी आंखों, आपके देखने के तरीके आपको जस्ट बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा, राइट। तो ये कहीं ना कहीं आज लेट नाइट थॉट्स हैं, अगर डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट करें तो लाइक कमेंट फॉलो शेयर करें, मुझे ज़रूर बताएं। That's all, thank you, bye bye.